Guys welcome back to BFT family official YouTube channel. आज की इस वीडियो में गाइस हम बात करेंगे HBJ Shield Hallyburton Johnston Shield का जो मैच है, काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच होगा, आप सब देखिएगा, इसको लाइव भी देख सकते हो। और सबसे अच्छी चीज़ क्या है, फैंटेसी के लिए बहुत अच्छा मैच होगा। टाइमिंग भी गाइस को ज़्यादा लेट नहीं है, तीन बजे या ढाई बजे इसका टॉस हो जाएगा। और एक चीज़ इस मैच में ये एक तो फिफ्टी ओवर होता है, आपको पता है फिफ्टी ओवर फॉर्मेट है HBJ Shield. Plus क्या है कि यहाँ पर जो अभी स्क्वाड अनाउंस किया है दोनों टीम ने आज के मैच का, उसमें बड़े बड़े प्लेयर्स जो हैं आउट हैं। तो आप जिनको देख रहे होगे eighty percent selection, seventy percent selection, भाई ये नहीं खेलने वाले। तो आपके लिए ये मैच बहुत अच्छा हो सकता है। मैं आपको यहाँ पे पूरी जानकारी दूंगा ग्रैंड लीग की, स्मॉल लीग के बारे में भी बता दूंगा, तो बिल्कुल वीडियो को देखिएगा और काफ़ी ज़्यादा अच्छा कीजिएगा। ऊपर आप देख रहे होंगे एक सुपर स्मैश का मैच है, इसकी वीडियो भी आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। तो आज रात कमाने वाली रात है, बिल्कुल शुरू करते हैं इस प्रीव्यू को हमारे। यहाँ से आप देखिए, तो गाइस यहाँ से आप देखें टॉस टाइमिंग मैंने आपको बताई दी है, ढाई बजे का है। वेन्यू गाइस इसका सेटन पार्क हैमिल्टन के ऊपर है। अभी तक गाइस HBJ Shield के अंदर आप यहाँ से देखो पॉइंट्स टेबल पे क्या हाल है। नॉर्दर्न ब्रेव्स ने चार मैच खेले हैं, दो मैच जीते हैं। सेंट्रल इंस ने चार मैच खेले हैं, सिर्फ एक मैच उसमें से जीता है। वेन्यू गाइस कैसा होगा, मेरे हिसाब से वेन्यू हाई स्कोरिंग होगा, प्लस पेस को बहुत सारी मदद यहाँ पर मिलने वाली है। उसका रीज़न क्या है ये देखो, लास्ट ओडीआई मैच यहाँ पर कब हुआ था, अप्रैल चार दो हज़ार बाईस, यानी पिछले साल हुआ था अप्रैल के अंदर, न्यूजीलैंड वर्सेस नीदरलैंड का। यहाँ पर गाइस हुआ क्या था, टीम जो टॉस जीती थी उसने कहा था हम बैटिंग करेंगे, 333 रन बनाए थे आठ विकेट के नुकसान पर। जो टीम चेस कर रही थी 218 पे कोलैप्स हो गई थी पूरी तरीके से। तो आप समझ सकते हो कि रन्स यहाँ पर अच्छे खासे बनेंगे। और अगर आप HBJ Shield का देखो तो यहाँ पर 200 प्लस मैक्सिमम टाइम्स बना हुआ है, 245, 310 तक गया हुआ है HBJ Shield के लास्ट मैचेस में। मतलब लास्ट ये सत्रहवां मैच है, तो सोलह मैचेस में एक ही मैचेस था, एक ही मैच ऐसा था जिसमें कुछ टी ट्वेंटी जैसी स्कोरिंग हुई थी, नब्बे या सौ कुछ हुए थे। अदरवाइज़ यहाँ पर दो सौ ढाई सौ रन तो बनते ही बनते हैं, है ना। तो यहाँ पर आप देखो कि इस मैच में लास्ट मैच जिस वेन्यू पे हुआ था, मैंने आपको स्कोरिंग बता दी कैसी हुई थी। विकेट्स देखो उसमें कैसे मिले थे। पहली पारी में छः विकेट राइट आर्म पेसर को मिले थे, तीन विकेट लेफ्ट आर्म पेसर को मिले थे, एक wicket left arm orthodox spinner को मिला था। वहीं दूसरी पारी में छः के छः विकेट राइट आर्म पेसर्स को मिले, एक विकेट लेग स्पिनर को मिला। इन शॉर्ट लास्ट मैच जो यहाँ पर हुआ था वो हाई स्कोरिंग था, प्लस उसमें आप देखो पंद्रह विकेट मिले पेसर्स को और सिर्फ दो विकेट मिला स्पिनर्स को। तो पेसर्स हैवी वेन्यू है मेरे हिसाब से तो, प्लस यहाँ पर रन्स भी अच्छे खासे पड़ने वाले हैं। बात करते हैं गाइस आज का जो मैच है ये वाला, इसके लिए टीम्स ने अपना स्क्वाड अनाउंस कर दिया है। तो नॉर्दर्न ब्रेव की तरफ से आप देखो सैम बरीबल है, नैन्सी पटेल है, लूसी बाउचर है, तैश वेल्किन है, एनी एवर्ट है, चार्लोट सार्सफील्ड है, एव वॉलेंड है, कैरोल एगेफिली है, होली टॉप है, मरीना लैम्पलॉक है, श्रेया नायडू है और मरीना डाउन्स हैं। यहाँ से गाइस सेंट्रल इंस का स्क्वाड आज के लिए कौन सा है, नतेलिया डॉड है, जैस वटकिन है, जॉर्जिया एटकिंसन है, ओशियन बालेट अनकैप्ड प्लेयर है, Emily Cunningham, Flora Devonshire, Claudia Green, Kate Gagging, Astuti Kumar, Sam Mackinder uncapped player है, रोजमेरी मेयर और Monique Rees uncapped player guys जिसको डेब्यू होना हो जिसका है ना, तो लिस्ट में स्क्वाड में अनाउंस है। आज इन दोनों में से किसी एक का डेब्यू हो सकता है, दो और किस दोनों का भी हो सकता है ना, तो वो हमें टॉस के टाइम में पता चलेगा। एक बार मैं आपको स्क्वाड कंप्लीट दिखा देता हूँ, जिससे आपको अभी मैंने आपको जो बताया ना कि पेसर्स को मदद मिली, तो आपको पता तो चल जाए कौन पेसर है, कौन कैसे बैटिंग बॉलिंग करता है। तो यहाँ से गाइस आप स्क्वाड देख लो, सेंट्रल हिंद का, इनके बैटर्स का फॉर्म देख लो, बॉलर्स का फॉर्म देख लो, मैं आपको एक बार पढ़ के भी बता देता हूँ। Anna Gagging right arm pacer है, Claudia Green right arm pacer है, Georgia Atkinson leg break spinner है, Melissa Unseen right arm pacer है, Monique Rees right arm pacer है, Rosemary Mair right arm pacer है, Jessica Ogden right arm medium fast है। अब क्या अभी जो मैंने आपको नाम बताया ना, वही उनमें से ही आज रात में खेलने वाले हैं। ये तो सारा स्क्वाड है, आपकी नॉलेज के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, अदरवाइज़ खेलने वाले तो उन्हीं में से। Astuti Kumar right arm medium fast है, Hannah Rowe right arm pacer है, Jess Watkin right arm off break spinner है, ओशियन बालेट लेग स्पिनर है जो कि डेब्यू कर सकती, मतलब डेब्यू क्या मतलब अंडर नाइनटीन की प्लेयर है, खेल सकती हैं। अभी India भी आई हुई थी ये खेलने दो महीने पहले। Flora Devonshire left arm pacer है। यहाँ से गाइस सेंट्रल इंस की हो गई। नॉर्दर्न ब्रेव का आप देख लो, यहाँ से बैटर्स इनके ये सारे हैं, कैसे बैटिंग करते हैं, फॉर्म देख सकते हो उनका। बॉलिंग सेक्शन में बात करें, एमा बेकर खेल नहीं रही है आज, काइली नाइट खेल नहीं रही है, लॉरेन हीप्स खेल नहीं रही है, मैरेमा डाउन्स राइट आर्म पेसर है, Shreya Naidu right arm pacer है, Eve Volland right arm pacer है और मरीना लैम्पलॉक खेल रही है या नहीं खेल रही है कंफर्म, मतलब उसी में देख लेना आप, वाली लिस्ट में भी आपको बता दूंगा। ये राइट आर्म मीडियम है। ब्रुक हैलिडे खेलेंगी नहीं, एम आर रिचर्डसन खेलेंगी नहीं, Lucy Boucher right arm pacer है, ऑलराउंडर है, Nancy Patel right arm off break spinner है, ये भी कमाल की टैलेंटेड प्लेयर है अंडर नाइनटीन की। Tash Wakelin right arm medium है, ये आज खेलने वाली है, अंडर नाइनटीन से ये भी वापस आ चुकी है। और यहाँ से चार्लोट सासफील्ड जो है right arm off break spinner है, ये पॉइंट हो सकती है मुझे लग रहा है आज के मैच में, अगर बाकी के प्लेयर्स बड़े बड़े प्लेयर्स नहीं है तो। चलते हैं गाइस हम इंपॉर्टेंट चीज़ की तरफ। यहाँ से गाइस आप देखो और अप्लाई करो, है ना, देखो और अप्लाई करना ज़रूर। ग्रैंड लीग में अपने चार से छः कॉम्बिनेशन उतारना, या रात का टाइम है थोड़ा देर से सो जाना, पैसे कमाने के लिए इतना तो करना ही पड़ता है। और बहुत अच्छा मैच है, सारी ग्रैंड लीग ज्वाइन कर लेना, चार से छः टीम कॉम्बिनेशन स्ट्रॉन्ग बना के उसमें डालना ज़रूर। यहाँ पे गाइस मैं आपको बता दूंगा परफॉर्मेंस इन फिफ्टी ओवर्स फॉर्मेट, यानी ओडीआई के अंदर, टी ट्वेंटी की अब हम बात नहीं करेंगे क्योंकि ये HBJShield है, सुपर स्मैश नहीं है। तो यहाँ पर फिफ्टी ओवर्स के अंदर प्लेयर कैसा परफॉर्मेंस करते हैं इस वेन्यू पे, और प्लस जब आपस में खेलते हैं तो। चलिए यहाँ से देखते हैं। नॉर्दर्न ब्रेव की तरफ से सैम बरीबल कमाल की हिटर है, लेकिन रिकॉर्ड इतना नहीं है, अब एक ही मैच खेला है इन्होंने तो इतना जज नहीं कर सकते इनको। ज़रूर ट्राई करना ग्रैंड लीग में भी captain vice captain. Venue plus head to head में एक मैच के अंदर सोलह रन इनका है। नैन्सी पटेल का इस वेन्यू के ऊपर एक मैच में जीरो विकेट है प्लस जीरो रन है, हेड टू हेड में भी सेम है, मतलब वो यही वाला मैच था जो इन्होंने इसी टीम के अगेंस्ट इस वेन्यू पे खेला था। लूसी बाउचर का इस वेन्यू के ऊपर एक मैच में एक विकेट है, छः रन है, हेड टू हेड भी इनका सेम ही है क्योंकि उन्होंने इसी वेन्यू पे खेला था इस टीम के अगेंस्ट। यहाँ पर कुछ प्लेयर्स जिनका नाम लिखा हुआ है उनका रिकॉर्ड है ही नहीं, ना हेड टू हेड में ना वेन्यू पे, तो उनके बारे में मैं आपको अभी अलग से बताऊंगा, पहले जिनका है उनका देख लेते हैं। चार्लोट सार्ट्सफील्ड वेन्यू के ऊपर दो मैच के अंदर दो विकेट है, प्लस एक मैच में पच्चीस रन है। हेड टू हेड के अंदर देखो जब आप टीम के अगेंस्ट खेला है तो एक मैच में दो विकेट है, प्लस पच्चीस रन है। यहाँ से गाइस होली टॉप का इस वेन्यू पे एक मैच में उन्नीस रन है और हेड टू हेड भी इनका सेम ही है। तो ये हो गए गाइस नॉर्दर्न ब्रेव के प्लेयर्स। यहाँ से गाइस सेंट्रल लिंस के प्लेयर्स आप देखो, नतैलिया डॉट एक मैच में जीरो ही रन है, तो एक मैच से जज करेंगे नहीं, लंबी नॉक्स खेलने के लिए जानी जाती है नतैलिया डॉट। स्मॉल लीग में भी वाइस कैप्टनसी की अच्छी ऑप्शन है, तो लेना तो मस्ट है पिक है, और कैप्टनसी भी दे सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर। जैस वटकिन इस वेन्यू पर एक मैच में चार विकेट है, प्लस तेईस रन है, हेड टू हेड इनका सेम ही है। ये भी कमाल की प्लेयर है, टैलेंटेड प्लेयर है। जॉर्जी एटकिंसन ये ओपन ही कराती हैं, टू डाउन आती हैं शायद। वेन्यू पे एक मैच में दो विकेट है, प्लस अट्ठाईस रन है, और टीम के अगेंस्ट एक मैच में जीरो विकेट प्लस अट्ठाईस रन है। ओशन वालेट का ओशन वालेट का इस ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करती हैं, अभी से आपको बता दे रहा हूँ, ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग टीम्स में ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में फिट हो जाए तो कर लेना, फिट तो हो ही जाएगी क्योंकि बड़े प्लेयर्स गायब है तो। <clears throat> यहाँ से गाइस एमिली कनिंघम की बात करें, इस वेन्यू के ऊपर एक मैच में विकेट नहीं है, प्लस अंठावन रन बैटिंग से है, और हेड टू हेड के अंदर टीम के अगेंस्ट एक मैच में कोई विकेट नहीं है। यहाँ से गाइस हम बात करें अस्तुति कुमार की, तो वेन्यू पे एक मैच में दो विकेट है, हेड टू हेड में एक मैच के अंदर दो विकेट है, सेम ही है इनका। यहाँ से गाइस रोजमेरी मैर, आज सुबह इन्होंने दो विकेट निकाले थे, सॉरी गाइस। हाँ, यहाँ से गाइस आप देखें रोजमेरी मेयर का इस वेन्यू के ऊपर एक मैच में जीरो विकेट है। मोनिक्यूरीज इस वेन्यू के ऊपर एक मैच में जीरो विकेट है, हेड टू हेड में एक मैच के अंदर तेईस रन है, प्लस जीरो विकेट है। तो ये गाइस मैंने पूरे स्क्वाड का जो आज प्लेयर्स खेलने वाले हैं उनका आपको इस वेन्यू के ऊपर परफॉर्मेंस बता दिया, प्लस स्क्वाड का आपको बता दिया। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होगी, ये जिसने ये क्रैक कर लिया उसने ninety percent grand league crack कर ली, क्योंकि इसी के आप इस हिसाब से आपको प्लेयर्स जो है अरेंज अपने करने हैं अपने कॉम्बिनेशंस में। यहाँ से गाइस हम बात करते हैं बाकी के प्लेयर्स जिनके बारे में मैंने आपको नहीं बताया था। तैश वल्किन, ये गाइस देखो राइट आर्म पेसर है, तो इनको आप ग्रैंड लीग टीम्स में ज़रूर ट्राई करो। स्मॉल लीग में अगर बना सको जगह तो बना सकते हो, any but total grand league पे क्या स्मॉल लीग में कोई रोल नहीं है। ईव वॉलेंट को आप ज़रूर स्मॉल लीग टीम्स में रिस्की जाना हो थोड़ा सा, ये अगर आप किसी ऐसे एप्लीकेशन पर खेल रहे हो जहाँ पर आप ज़्यादा प्लेयर्स ले सकते हो वैसे, तो आप इनको ले सकते हो। केरल अगेफिल फिली टोटल ग्रैंड लीग की पिक है। यहाँ से गाइस सेंट्रल लिंक की तरफ से आप नाम देखो, फ्लोरा डेवॉनशायर, इन्होंने कैसे एक तो इनको चांसेस कम मिलते हैं, लेकिन ये ओडीआई है, प्लस लेफ्ट आर्म पेसर है ये, तो लेफ्ट आर्म पेसर का हर वेन्यू पे अपर एंड होता है। दुनिया इनको स्मॉल लीग से छोड़ के आई है, आप चाहो तो इनको स्मॉल लीग में ले सकते हो, आपके लिए पंट हो सकती है। Claudia Green highly talented, Kate Green total grand league pick है। यहाँ से कहीं सैम मैकिंदर अच्छी खासी स्कोरिंग्स की हुई है इन्होंने, जो भी मैचेस खेले हैं अपने स्टेट कंट्री लेवल पर, मतलब स्टेट लेवल ही कहेंगे, स्टेट लेवल पर जो भी खेले हैं तो इनका अच्छा खासा रिकॉर्ड है। खेलती हैं अगर तो ग्रैंड लीग में इनको ज़रूर एक आध टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन दे देना, और स्मॉल लीग में चाहो तो आप रख भी इनको सकते हो। बाकी गाइज हम चलते हैं टीम की तरफ।
जस्ट अ सेकेंड। तो अभी के लिए गाइस जो हमारी स्मॉल लीग की फाइनल टीम है वो ये है, आप इसको सेव कर लेना बिकॉज मैं क्या है यहाँ पर खेलता तो हूँ नहीं Dream11 पे, तो इस वजह से मैं जो टीम बनाता हूँ वो अदर एप्लीकेशंस के बेसिस पे बनाता हूँ। जब आठ एप्लीकेशन पे अदर सिस्टम है तो सिर्फ एक Dream11 की वजह से हम क्यों करें, और सिर्फ ये आठ तारीख तक ये Dream11 का टीम मेकिंग का सिस्टम, उसके बाद फिर से नॉर्मल हो जाएगा, तो कोई इतना इशू की बात है नहीं। यहाँ से गाइस अपनी टीम में मैंने नतालिया डॉट को लिया हुआ है, एमिली कनिंघम को लिया हुआ है, सैम बरीबल हिटर है, अगेफिली को तो लेना ही पड़ा तो ले लिया। यहाँ से गाइस जैस वटकिन मेरी टीम में, सासफील्ड को मैंने लिया हुआ है एज अ डिफरेंशियल पिक। यहाँ से गाइस डेवॉन शेयर को भी ले सकता हूँ मैं, फ्लोरा डेवॉन शेयर आपको बताया था, नैन्सी पटेल है, लूसी बाउचियर है मेरी टीम में। बॉलिंग में रोजमेरी मैन है, रिकॉर्ड अच्छा है, अटकिंसन बैटिंग करेंगी, ओपन करेंगी मतलब टॉप ऑफ द ऑर्डर, और यहाँ से मैंने क्लॉडिया ग्रीन को लिया है। तो ये अभी के लिए गाइस मेरी फाइनल टीम है। अब इसमें देखो कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन अच्छे कौन से हैं, स्मॉल लीग भी हो ग्रैंड लीग भी हो, मतलब तीन ये ऑप्शन है, डिफ़ॉल्ट ऑप्शन है और बहुत अच्छे ऑप्शन है। स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में बना सकते हो। अदरवाइज ग्रैंड लीग में अभी मैंने आपको स्टैट्स दिखाई दिए, प्लस इस वेन्यू पे पेसर्स को जो है अच्छी खासी मदद मिल रही है। तो यहाँ से गाइस आपके लिए और अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन अच्छे कौन से रहेंगे, रोजमेरी मैं रहेंगे। मेरी टीम में गाइस एक चेंज और हो सकता है, यहाँ से मैं बताना भूल गया कि यहाँ से मैं सासफील्ड जो है मेरी टीम में, इनकी जगह या तो मैं यहाँ से डिवॉन शेयर को ले सकता हूँ या तो यहाँ से श्रेया नायडू को ले सकता हूँ। पेसर है, पेसर को मदद मिलनी है। तो जो भी चेंजेस होंगे मेरी टीम में आपको मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर बता दूंगा। और अभी के लिए गाइज़ आपको क्या करना है, आपको ये जो वीडियो टीम अभी मैंने आपको दिखाई हुई है इसको गाइज़ आप सेव करके जो है रख लीजिएगा। अगर इसमें कोई चेंजेस नहीं हुआ तो मैं आपको बता दूंगा, यही फाइनल है, तो आप इसी के साथ सारे एप्लीकेशंस पर चले जाइएगा। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कैसे करना है, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन है, जब आप उस पर क्लिक करोगे, यानी जहाँ टाइटल आपको दिख जाएगा वीडियो का लिखा हुआ, उस पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको नीचे पोस्ट वो खुल जाएगा, पेज खुल जाएगा, तो सारी लिंक्स वहाँ पर मिल जाएगी। सबसे पहले टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, ज्वाइन कर लेना, उसके नीचे आपको हमारे फेवरेट फैंटेसी प्लेटफॉर्म्स की लिंक मिल जाएगी। Thank you for watching the video.